हेलो फ्रेंड्स आज रिव्यू देंगे हम होमोपैथिक मेडिसिन है थूजा ओइन्मेंट्स सो उसके बारे मैं बताना जा रहा हूं मैं यह बेसिकली यूज होता है और इसके बैनिफेट्स जो है और इसके साइड इफेक्ट्स जो है यह मैं इस पूरे वीडियो में बताऊंगा तो आप प्लीज एंड तक बने रहें जानने के लिए इसके usage क्या है, benefits क्या है और इसके side effects क्या है तो चलिए शुरू करते हैं हम वीडियो तो इसका नाम है थूजा Oignments या फिर थूजा Occidentals भी बोल सकते हैं आप इसको और इसका एक बार मैं बता देता हूँ, यह एक homopathic medicine है और इसमें क्या क्या है इसमें एक तो पहले थूजा है और दूसरा white petroleum है, paraffin है और lanolin है और इसको बाहर के purpose के लिए यूज किया सकता है हम इसको जैसे मसें आ जाते हैं, गरदन पर उसके लिए उज्स मिला सकते हैं और जैसे कीले हो जाती है, पैरो में खुराकी जिसको बोलते हैं, उसके लिए यूज कर सकते हैं और इसको हम mentality में भी use कर सकते हैं लेकिन guilty में use के लिए पहले आपको doktor से consult करना चाहिए लाबदाय के उसके आप यूस कर सकते हैं मसों के लिए और खुराकी में भी यूस कर सकते हैं आप जो हातों और पैरों में निकल जाती हैं सो उसमें भी आप इसको यूज कर सकते हैं सो ये मैंने खरीदा था ये 25 ग्राम का है होमोपैटिक मेडिसिन देख सकते हैं आप यहाँ पर 25 ग्राम का है और ये मेरे ख्याल से 55 रुपे का आया था ये देखें 56 रुपे का है परचेस करने से पहले आप इसकी कर सकते हैं ये देखिए ये इसके ट्यूब है मैं इसको यूज कर रहा हूँ तो बैसिकली ये प्रैगनेंट लेडिज और जो धुम्रपान और नशा करते हैं वो ये ना ले वो डॉक्टर के को पहले कंसल्ट करें देन उसके बाद ही इसको यूज करके देखे थूजा ओइनमेंट को अगर आपको मेरा ये वीडियो जो होमोपैतिक सेक्षन है अगर अच्छा लगा हो वीडियो का तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेर दिस वीडियो तो इस्प्रेड नॉलेज ओके थैंक यू एंड मीट यू इन अच्छ वीडियो थैंक यू गईज